ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं जल्दी से हम लोग अपनी। आज एक्चुअली ट्रेड में स्टॉप लॉस भी और टार्गेट भी, ये दोनों ही पॉइंट्स हमको अचीव हुए थे। तो स्टॉप लॉस भी गया फर्स्ट ट्रेड में और सेकंड में टार्गेट हमको मिला था। यहाँ पर जल्दी से हम इसको लॉगिन कर लेते हैं, अपना आईडी और पासवर्ड है, ये है वन लॉगिन, थोड़ा सा परफेक्ट लॉगिन हो चुके हैं। पोजीशन बुक ओपन करेंगे। पोजीशन बुक में ओवरऑल प्रॉफिट आप यहाँ पर देख सकते हैं नाइन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट है जो कि आज की मार्केट से हमने अचीव किया था एंड एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको आज। Hello and welcome to the studio traders. JSW को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। जेएसडब्ल्यू को ट्रेड करने से पहले ग्रुप में भी हमने शेयर कर दिया था और हमने इसको किस तरह से ट्रेड किया, कैसे स्टॉप लॉस किया, कैसे टार्गेट मिला, एक एक पॉइंट को भी यहाँ पर डिस्कशन करेंगे हम लोग। जैसे कि ये वाला जो चार्ट है इसमें हमारा स्टॉप लॉस गया था 657 के आसपास, हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा हुआ था, वो स्टॉप लॉस मेरा चला गया था। और दोबारा से हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था ये वाला जेएसडब्ल्यू का ही, थोड़ा सा ऊपर नीचे पोजीशन की थी। सो यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस सेफ रहा पूरे दिन और एक अच्छे से स्टॉप लॉस के साथ हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। छः सौ चालीस रुपये पच्चीस पैसे पर आकर के सारी क्वांटिटीज़ हमने बुक कर ली थी। सो एक काफ़ी अच्छा ट्रेड था, काफ़ी कुछ आज के ट्रेड से सीखने को मिला। तो जो भी एक्सपीरियंस आज हुआ होगा मार्केट में वो सारा का सारा आपसे हम डिस्कस करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड ऑर्डर बुक देखते हैं यहाँ से एक बार हम लोग अपनी। सो टोटल फर्स्ट ट्रेड में यहाँ पर जो क्वांटिटीज़ हमारी लगी थी, थाउजेंड क्वांटिटीज़ के साथ हमने पहला ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था जिसके अंदर अपना स्टॉप लॉस किया था। एंड सेकंड ट्रेड जो अपना एग्जीक्यूट किया था हमने सिक्स फोर्टी फाइव क्वांटिटीज़ के साथ एग्जीक्यूट किया था। उसको फ्रेश कर लेते हैं एक बार, परफेक्ट। तो 645 क्वांटिटीज़ हमारी दोबारा में थी बिकॉज स्टॉप लॉस मेरा बढ़ गया था। जो फर्स्ट ट्रेड था हमारा उसके अंदर जो स्टॉप लॉस हमारा आया था वो दो रुपये के आसपास का था, इसमें चला गया था मेरा स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस पूरी तरह से हमारा हिट हो गया था। और इसके बाद में जो सेकंड ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था अपना, सेकंड ट्रेड लाइक ये वाली जितने भी ऑर्डर्स आप देख रहे हैं सेकंड ट्रेड का ऑर्डर्स है, तो इसमें तीन रुपये दस पैसे का मेरा स्टॉप लॉस आया था जो कि एक सक्सेसफुल ट्रेड हमारा आज के दिन रहा। ओके, तो फिफ्टीन हंड्रेड का हमारा लॉस हुआ था एंड टेन थाउजेंड कुछ रुपीज़ का अपना प्रॉफिट हुआ था। और ओवरऑल पोजीशन बुक देख लेते हैं। सो ओवरऑल जो अपना आज का प्रॉफिट था नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का लगभग लगभग अपना प्रॉफिट यह था, जो कि एक ठीक ठाक प्रॉफिट था। ओके, मार्केट भी एक अच्छे वे में ही चली थी एंड वन साइड डायरेक्शन था आज मार्केट का। सो जे एस डब्ल्यू के वन बाय वन एनालिसिस हम लोग करेंगे higher and lower time frame पर, किस तरह से प्राइस को एनालाइज किया और कैसे क्या आज के एक्शंस हमारे रहे थे आज के दिन के। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट, ठीक है। सो अब चलते हैं सीधे अपने ऑर्डर बुक पर, charts पर सॉरी, और charts पर इसको समझने की कोशिश करते हैं। सो आज हमारे फ्रेंड के यहाँ थोड़ी सी कैजुअलिटी हो गई जिसकी वजह से हमें वहाँ पर जाना पड़ा और ये वीडियो वगैरह बनाने में थोड़ा सा हम लेट हुए। तो आपके स्टॉक्स की एनालिसिस हम आज के दिन नहीं कर पाएंगे। जो भी स्टॉक्स आपने आज के दिन ट्रेड किया आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, सो कल के दिन हम पूरी तरह से एनालाइज करेंगे। ओके, सबसे पहले डिस्कशन करेंगे जिस स्टॉक में हमारा स्टॉप लॉस गया था। तो स्टॉप लॉस जाने वाला स्टॉक मेरा ये था, स्टॉक सेम ही था बट जो फर्स्ट पोजीशन थी जिसके अंदर स्टॉप लॉस किया उसका प्राइस और स्टॉप लॉस पॉइंट ये वाले थे। इसमें ऐसा क्या हुआ था कि एनालिसिस में क्या गड़बड़ी हुई थी जिस वजह से हमारा स्टॉप लॉस गया। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि आपके एनालिसिस में हर बार गड़बड़ी ही हो जिसकी वजह से आपका स्टॉप लॉस जाए, या फिर ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपका स्टॉप लॉस जाए तो हर बार गड़बड़ी आपकी ना हो, आपकी भी गड़बड़ी हो सकती है। दोनों ही चीज़ें, मतलब आपकी गलती से स्टॉप लॉस जा भी सकता है और कई बार आपकी गलती, आप हर बार हर तरह से सही भी हो सकते हो और उसके बाद में जो भी काम बचता है वो मार्केट का बचता है। तो मार्केट के ही ऊपर डिपेंड करता है आप सही हो या गलत हो। तो यहाँ पर ओवरऑल हम देखते हैं तो हम ये पा रहे हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हमने कुछ गलती की थी जिस वजह से मेरा स्टॉप लॉस गया। जैसे कि हायर टाइम फ्रेम पर जब आप जे एस डब्ल्यू स्टील को देखोगे तो ये पूरी तरह से हमको एक डाउन ट्रेंड शो कर रहा था। जैसे ये एक सपोर्ट पॉइंट है, जो रेंजेस आप देख रहे हैं ये एक सपोर्ट पॉइंट है, इसको मॉर्निंग में हमने फाइंड कर लिया था अपने लिए। सो 657.60 ये वाला पॉइंट और इसका एक ये वाली रेंजेस ये है ना, ये पॉइंट्स मेरे लिए सपोर्ट के पॉइंट्स थे। अभी ये जो ग्रुप ऑफ कैंडल्स बने हैं मेरे लिए, इसी कैंडल्स में से कोई एक कैंडल है जो कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट कैंडल थी। इसके नीचे प्राइस ने देखिए क्लोजिंग दी थी, क्लोजिंग हो जाने के बाद में वापस से प्राइस रिट्रेस होकर के हमको आज उसी रेंज पर मिला था जिस रेंज पर ये फ्राइडे से नीचे गिरा था। हमने क्या किया था, इसको आज भी शॉर्ट करने की कोशिश की थी। तो मॉर्निंग में पहला ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया, उसके अंदर मेरा स्टॉप लॉस चला गया। अच्छा, दूसरी बार भी इसके अंदर जो हमने एंट्री ली थी वो शॉर्ट साइड की तरफ ही ली थी। कॉन्फिडेंट था कि जे एस डब्ल्यू को गिरना चाहिए। हाँ, एक बार मेरा स्टॉप लॉस गया, कोई बात नहीं। फिर हमने दोबारा उसके अंदर अपनी एंट्री ली थी। दोबारा जब हमने एंट्री ली तो कुछ ना कुछ मेरा प्रॉफिट इसके अंदर कम हुआ, बिकॉज क्वांटिटीज़ मेरी कम हो गई और स्टॉप लॉस बढ़ गया। स्टॉप लॉस बढ़ने की वजह से मेरी क्वांटिटीज़ कम हो गई। जैसे यहाँ पर आप देखिए, अगर हम 654.95 को अपना एक सपोर्ट पॉइंट मान लेते हैं तो प्राइस ने हमारी इस रेंज के नीचे एक कैंडल क्लोज की थी, ये वाली, विद वॉल्यूम। वॉल्यूम के साथ जब हमारा प्राइस क्लोज हुआ था, ये देखिए अच्छी खासी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट यहाँ पर हुआ था। वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट होने के बाद में आज भी इसके अंदर मॉर्निंग में हमको लग रहा था, जो वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर लग रहे थे, जो प्राइस का मूवमेंट लग रहा था कि प्राइस काफ़ी अच्छा गिर सकता है, लेकिन जितनी उम्मीद थी उतना नहीं गिरा। गिरा है। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी देखिए, उम्मीद थी कि जे एस डब्ल्यू के अंदर आज के दिन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आएंगे, जिस वजह से हमने जे एस डब्ल्यू को ट्रेड किया था। तो हैवी वॉल्यूम के ब्रेकआउट का मतलब हो गया कि हैवी प्राइस का मूवमेंट। बेशक जे एस डब्ल्यू को आज के दिन हमने ट्रेड किया, लेकिन अगले वीक हम इसको पूरी तरह से देखेंगे। इसके अंदर अच्छी खासी वॉल्यूम आई है, आप लोग भी जे एस डब्ल्यू को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और इसको देखिएगा, देखने की कोशिश कीजिएगा कि मूवमेंट्स किस तरह के होते हैं या क्या मूवमेंट होगा। अच्छे मूवमेंट आपको जे एस डब्ल्यू के अंदर देखने को मिलेंगे। ओके, सेम रेंज रहेगी, इसको मार्क करके आप रख लीजिए। जब प्राइस हमारा वापस से उसी रेंज पर चला गया ट्रेड करने के लिए, देखिए यहाँ तक गिरा है, कल के सेशन में प्राइस उसी रेंज से नीचे गिरा है जिस रेंज को प्राइस ने विद वॉल्यूम ब्रेक किया था।
आज भी हमको स्टॉक उसी रेंज में मिला, कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं लगाई है। जस्ट जिस सपोर्ट को प्राइस ने ब्रेक किया था उसी सपोर्ट को एज ए रेजिस्टेंस रिएक्ट करते हुए हमने देखा आज की मार्केट में और यहाँ से इसको ट्रेड किया। ओके, अब स्टॉप लॉस लगाने में ऐसी क्या गड़बड़ी हुई थी <clears throat> सॉरी, देखिए ये कुछ पॉइंट्स थे जिसके नीचे हमें प्राइस को ट्रेड करना था। हमने यहाँ पर क्या देखा कि स्टॉप लॉस लगाने के लिए मेरे पास ये एक स्विंग बन रहा है, यहाँ पर अगर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देते हैं इसके आसपास में तो मेरा स्टॉप लॉस सेफ रहेगा। Six fifty six, six fifty seven point six zero ये स्टॉप लॉस था अपना, तो एग्जैक्ट मार्किंग कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर six fifty seven point six zero. तो ये पॉइंट मेरा स्टॉप लॉस का पॉइंट बना था। उम्मीद थी कि प्राइस इस रेंज तक वापस नहीं जाए, बट ये चला गया, गया तो मेरा स्टॉप लॉस गया। अभी प्राइस वापस से देखिए जब डाउन साइड की तरफ गिरने लग गया था, वापस जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरने लग गया था तो हमने इसके अंदर क्या किया था, थोड़ा सा ऊपर में एंट्री ली थी यहाँ से। सेकंड जो अपनी सपोर्ट या फिर स्टॉप लॉसेस हमको समझ में आ रहे थे कि प्राइस ने जब मेरा स्टॉप लॉस लिया, स्टॉप लॉसेस लेने वाली कैंडल्स ये कुछ कैंडल्स थी, हालांकि इससे पहले ही हम निकल गए थे। जब प्राइस हमारा इन वाली रेंजेस को या फिर इन वाले स्विंग्स को ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ गिरने लगा था तो यहाँ से हमने अपनी एंट्री ली थी और इस वक्त का जो अपना स्टॉप लॉस निकल करके आया था वो सिक्स सिक्स ज़ीरो का था, एग्जैक्ट हमारा स्विंग हाई, ये मेरा स्टॉप लॉस बना था। और प्रीवियस कुछ कैंडल्स के जिनको हमने इग्नोर किया था उन कैंडल्स की भी मदद ली थी यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाने के लिए। तो मॉर्निंग में ये वाली जो रैली हुई थी इसमें भी कुछ एक कैंडल्स थी जो कि इंपॉर्टेंट थी। हम आपसे बोले ना कुछ गलती हमने की थी स्टॉप लॉस लगाने में, जस्ट प्रीवियस स्विंग्स की कुछ इंपॉर्टेंट कैंडल्स को हमने इग्नोर किया था, ओवर कॉन्फिडेंट में आकर के उन इंपॉर्टेंट कैंडल्स को हमने इग्नोर कर दिया था, जिस वजह से मेरा स्टॉप लॉस इसके अंदर चला गया था। ओके, तो सेकेंड टाइम जो हमने अपनी एंट्री ली थी उसकी एंट्री थी मेरी six fifty six point nine zero की, स्टॉप लॉस सिक्स सिक्स जीरो का था एंड टारगेट्स जो हमने इसके अंदर बुक कर लिए थे six four zero point two five के टारगेट्स थे। अब ये क्या था, जस्ट मेरा स्विंग था, ये वाला मेरा स्विंग पॉइंट था जहाँ पर हमने अपने पोजीशंस हमने सारी की सारी स्क्वायर ऑफ कर दी थी। ओके, तो ओवरऑल आज का ट्रेड अपना यही था। आई थिंक कोई बहुत ज़्यादा डीप एनालिसिस हम लोगों ने आज के दिन नहीं की, ना ही higher time frame, higher time frame पर इतनी कुछ डीप एनालिसिस थी भी नहीं और ना ही लोअर टाइम फ्रेम पर। आज का वीडियो ये एक नॉर्मल वीडियो है आपके लिए, इसमें कोई भी आप लोग जो स्टॉक्स हमको रिकमेंड किए थे कि हम उसको एनालाइज करेंगे तो उसको भी एनालाइज नहीं कर पा रहे हैं बिकॉज समय की कमी की वजह से। और उम्मीद करते हैं कि कल जो हम ट्रेड करेंगे एक अच्छा ट्रेड रहेगा, एक अच्छा दिन रहेगा। ओके, तो कल एक बेहतर एनालिसिस के साथ, एक अच्छे से वीडियो के साथ जिसमें आप लोग कुछ ना कुछ सीखो, जिससे आपकी कुछ ना कुछ ग्रोथ हो, कुछ ना कुछ प्लस हो आपकी नॉलेज में और आपके एक्सपीरियंस में। इसी उम्मीद के साथ हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन का वेट करते हैं। तो चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड अब हम लोग मिलते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। So thank you, good bye and we will meet again.